के बार हम लोग करते क्या है कि जैसे हम लोग किसी दवा को अच्छा किसी को खराब । इसको बहुत अच्छा समझते हैं। यह जो भ्रहन था हम लोग का तुर हम को शर्षम को सही किया और विजेकर सांथे मैं विजेकर सांथन हैं। कोई अच्छा बुरा नहीं होता है परस्तितियों बस उसका जो सुभाव है उसका जो नेचर है वो परस्तितियों से उससे चेंज भी हो सकता है जैसे हम लोग जब फास्पोरस का नाम देते हैं तो एक ऐसे इंसान का याद आता है जो बहुत एफेक्सनेट है प्यारा बहुत और काश्टिकम का नाम देते हैं तो सिंपैफी फास्पोरस का नाम सिंपैथी दया भाव लेकिन इनका एक करूप चेहरा एक बुरा चेहरा अगरा चेहरा आज मैं आपको दिखाऊंगा जो विजेकर सर्ण ने हम लोगों को दिखाया और वो बुरा चेहरा समाज का एक और परिवार से जो संबन्दिव हैं नोग उनके बच्चों कैसे बचा सकते हैं जोतिस से चाही को इस चीज को कैसे कैसे आप जान के आपसे बच्चों को बचा सकते हैं उस पर हम लोग ऐसe लेक्च्चर है यह बहुत इमपॉर्टन लेक्चचर है जो लोग सीख रहे हैं उनके लिए बहुत फाइदा करेगा एक रुब्रिक है आपको स्प्रीन पर दिख रहा होगा वह रुब्रिक है माइड लुटनेस ऑफ स्प्रीन मैं सर्चिंग फा लेटरिल गल्स इसको और स्प्रीक कर दे रहा हूँ आप अपकी स्क्रीन पर रुब्रिक दिख रहा होगा उस रुब्रिक का माइड और सीन मैं सर्चिंग फार लिटिल जहां पर दवा पड़ी है फास्पोरस विजेकर सर ने केस बताया कि कैसे डॉक्टर था जो बहुत अच्छा सर्जन था उसने सर से जब प्राइवेट कंसल्टेशन लिया तब सर को यह बात बताई किस तरह से वो उसको जैसे कुछ लोग इसको इस जो टर्म है इसको क्या बोलते हैं साइकोलागी में बताव रहा जो लोग छोटे बच्चों को टार्गट बनाते हैं अपनी आफसीनिस का उनको क् प्राइब करनाता है ॑र इस पूड़ोफीलिया में है काँरिकम फास्वासिटॉरस वलेड़ना व्रेट्रम प्लेड़ना को तो हम लोग जानते हैं कि वो सेक्स्यली परवर्टेट हैं लेकिन हम इस चीज इस दो को बताई हैं शुप कंदिलि में जेखेंगे ये आज का टॉपिक है अगर इस टॉपिक को हम समझ लेते हैं तो हमाई लिए बहुत आसान होगा जिन लोगों ने शुरुआ से लेक्चर किये हैं उनको बहुत हल करेगा हम लोग जोतिस से समंधित फिर से जो नया पैस सुरू करेंगे तो जो लोग भी इंटरेस्टेड और इस्टिलाजी और होंपैती को साथ कंबाइन किस तरह से लिए किस तरह से केज में समझते हैं वो लोग जरूर जोइन करें तो सबसे इंपॉर्टन चीज है कि कैसे हम होरोस्कोप में समझेंगे कि इस आदमी इंदर लिटोफिलिया है कि कोई आदमी बहुत आसानी से अदमी चीज होचन ग IOPSA गडंए किया आदमी के अंदर क्या सोचे लिए है Cia है उलग आदमी ने पुर्ध दिखाई पड़ते हैं जो हो खुआ तो एक बहुत इंपॉर्टिन पॉइंट है जो जोचिस में उसको बुझते हैं आरूर लगने हैं इसकी हिसायता से आपको दिखाई पड़ेगा कि पेशेंट क्या इंप्रेशन समाज को दे रहा है और वो उसकी एक फाल्स चबी भी हो सकती है जिसको हम लोग साइकोसिस बोलते हैं विजे कर सर हमेशा बेलेक्टर्स में बोलते थे कि सोरा सही करना असान है सिफलिस सही करना असान है साइकोसिस को ठीक करना बहुत ही डिफकल्ट होता है क्योंकि वो बहुत सी बातों को चीजो को चुपाता है तो वहां पे आप नहीं समझ सकते हैं कि क्या बता रहा है क्या चुपा रहा है कि तो अगर हम काल कुरुसी कुडुली बनाते हैं काल कुरुसी कुडुली को अगर हम देखते हैं जान से तो ये मेश रासी है, ये व्रसब रासी है, ये मितुन रासी है, ये करक रासी है, ये सिंग रासी है, ये कन्या रासी है, ये तुला रासी है, ये व्रस्चिक रासी है, ये धनू है, मकर है, उम्ब है, मीन है. जो तिस में जुपिटर को बोला जाता है गुरु मंगल सेनापक्ति है बुद्ध राजकुमार या छोटे बच्चे पुद्ध जो है राजकुमार या छोटे बच्चे चंद्रमा सुक्र ये सब राणी चंद्रमा राणी है सूर राजा है सुक्र राजकुमारी है ठीक है राहू एक धोंगी है के तुए धर्मातुआ है ये तो आपको आसान रहेगा अगर किसी भी कुंडली में क्योंकि थर्ड साइन तीन नंबर का साइन है ये इसको मिथुन भी कहते हैं इसको जैमिनी जैमिनी ये मिथुन इसका जो ओनर है वो है बुद्ध अगर थर्ड साइन एफ्लिक्टेड है अब वो थर्ड साइन कहीं पर भी बैठाओ जैसे कितनी पास्बिल्टी हो सकती है बारा पास्बिल्टी हो सकती है कि जैमिनी कहां बैठाओ बारा संभावना हो सकती है कि जैमिनी कहां कहां बैठाओ जैसे कि एक संभावना हो सकती है कि एक दो तीन जैमिनी यहां लिखाओ थर्ड हाउस ही ये बार्वा भाव हो सकता है आठवा भाव हो सकता है मतलब कहने का मतलब है कि बारा संभाव ना हो सकती है कि मिथुन रासी या जैमनी साइन आपकी कुली में किस भाव में बैठा है यहां पर भी हो सकता है इस फटा भाव है तो जैमनी साइन जो है वो आपके लेटेड है आपके बच्चों बच्चों जो चिल्डन है छोटे बच्चे है उनको तुसो करता है तो जैमनी हो गया जो जो तिस हम लोग पर रहे हैं उसमें खास चीज़ यह है जयसे वान यह लंने यह तुत्य भाव है ये जितिय भाव है, चतुर्द भाव है, ये पंचम है, पंचम भाव जो है, ये प्यार का भाव है, लव, एफेक्शन, और ये बच्चे का भी भाव है, ये पंचम भाव है, उसका हाउस और लड़ एफेक्ट हो जाए, जो तिस के हिसाब से, इतनी भी सेक्शन डिजायर है, उसका जो प्लेनिट है, वो वीनस है, वीनस तीन तरीके से भीएव करेगा, गुण जो होते हैं, तीन गुण है, इसे पूरी नेचर बनी है, तीन गुणों से बनी है, नेचर का तीन गुणों क्या कहा है, सत्य गुणों, रज्यों गुणों, तम्मों गुणों, इनी तीन गुणों को विजयकर सर ने नाम दिया, सोरा, स्टाइकोसिस, सेफिलिस्ट, वो बोलते हैं, जी, ओ, बी, जेनरेटर, अगनाजर, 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 इस्ट्रक्शन, शुक्र में जब सतोग्र होगे, तो वो लव होगा, प्लोटोनिक लव, जहां पे कोई सेक्स्वल डिमांड नहीं हो, तो जब पुराने गाने आते थे, पुराने गाने में हीरो, एजया खड़ा होता था, हेरोन बहुत दूर खड़ी होती, यह था, सतोगुणी गाने आते थे, फिर रज्वगुणी आना शुरू, आना हुए, तो उसमें दिखाते हैं, हीरोने पास बेठें, दो फूल आपस म बर्ड है, यह सब समझ में आता कि वो क्या कहा है, कुंडी ना खड़काओ राजा, तो यह सब क्या है, यह वीनस तामसिक होगा, वीनस तामसिक कब होगा, इसको मैंने बताया था, फिर बता दे रहा हूं, वीनस तामसिक होने कई कंडीसन है, पहली कंडीसन, जब सुक्र नी तब वो नीज का कहलाएका एक ची एक ची है शुक्र चटे आठें आठें या बार्वे माओं में बैट जए एक तब वो समसिक होगा सब कि सब्सक्र के साथ कर दो प्लैनेट के बीच में सेंड़ीच बन जाया जो मेलिफिक प्लेट जैसे के कुंड़ी है उस कुंड़ी में अगर सुक्र जैसे मालों सुक्र यहां बैठा है लगने बैठा है लेकिन दो मेलिफिक प्लेट के बीच में राहू मंगल या किसी के पीच में सेंडविच हो जाए तब उस कंडिशन में राहू सुक्र जो है तामसिक ताम्सिक राहू का जो प्यार है वो प्यार नहीं वो सिर्फ हवस है वो सिर्फ सेक्स तक्सीमित है उसके लिए प्यार का मदलब है कि यही उसका प्यार है इसी लिए फ्लोरिक एसिड का जो सुक्र है वो डेलेटेड है इसी लिए उसकी सारी जो इच्छाएं है जो कामना पूदकी है वो श्रेक्स रेटेट रहेड़ है कि जब आप आगे सब्सक्राइब के रिखा है सेम लेस्ट सेम लेस्ट आफ वाफ वाज़ाइमस पो सेम लेंगे आपको फार्स वोर्ट भी जेवलेट ने है सुक्र की वज़े से या तांसिक सुक्र की वज़े से आप कुछ गाई पूरें कि जो वाइगर है जो ताकत है ताकत हमेशा आती है मार्स से इसलिए मार्स का है सिनप की मार्स जहां पे भी जुड़ता है उस प्लैनेट के अंदर एनरजी को भर देता जैसे वीनस के साथ अगर मार्स आएगा तो वो उसकी सेक्सवल चीजों को एम्प्लिफाइड कर देगा और एग्रेशन ला देगा मतलब आप सेक्स करने के लिए या से इस चीजों के लिए हिंस ज्यान धर्म सब भूल जाते हो तो इसी लिए ऐसे केसे में इनको मॉरल्टी इस सब कुछी चीजों कोई मतलब में दूसरी बात मैंने का ना कि अगर किसी भी इंसान की बुद्धी भष्ट हो जाए यानि मरकरी भष्ट हो जाए तब भी वो क्या करेगा जो उसकी कि देखो मॉरल्टी के लिए आपकी बुद्धी का प्रापर होना पहुच जिनुरी है एक रूब्रिक आता है रिपडरी में कि मॉरल फीलिंग लेकाफ यहां पर आपको दिखाए पड़ेंगी कई दवाएं ना काडियम लेके ऐसी साय साय यह यह आपका जुपिटर आपको जान दे रहा है और जो जान विजडम है वो विजडम ही एफिलिक्टेड हो जाए वो विजडम एफिलिक्टेड हो जाए तो आपको चेहलत की arhnemika की चीज़े हुआ तो यहां पर जो जुपीटर है अगर उपिटर एर फिलिक्टेटेड है तो आपका जॉत काम नहीं करेगा और आप सिंद्थ समाज क्या सचेगा समाज अच्छा सचेगा क्या संचेगा द्धाने निदें आप वलेगा जो मैं कर रहा हूं आग वही कि अब यहां पर खास बात देखो जब का है कि माइंड मोरल फीलिंग लेकिंग परवर्जन्स यहां पर फास्पोरस तो नहीं इसीड फास है प्लेटिना है रिट्रमल में विजेकर सर ने एक सेमिनार में बताया था कि बहुत सी जो जैसे हम लोग अच्छा समझते हैं विजेक प्रस्टिट्यूशन में बहुत सी जादा दमाय मिलेंगी वह दबा मिलेगी एसिड फास्पोरिक एसिड यहां पर क्या है मायन्ड मोरल फीलिंग लैकिंग परवर्जन वहां पर फास्पोरिक एसिड पढ़ागवा है लेटना वहां पर है वहां पर ठीक है तो कोई अच्छ सब्सक्राइब है और एक चला गया सीथे वह सब्सक्राइब जो उसके अंदर अच्छा दुरा ख्राइब अब हम एक चार्ड ले रहे हैं चार्ड से आप कुछ इडियों को और समझने समझने में असानी मिलेंगी आप गूगल पर सर्च करिएगा एक नाम है जो लोग गूगल जिनके पास इसको सर्च करके देख सकते हैं अर्थ मिखेड बेल्गियम का एंचान था इसको उननिस सो पंचान में पकड़ा गया था एक टीचर था इसने प्रिंस को लिए एक ब्रदर सिस्टर थे उनको इसने टॉर्चर करना सुरू किया और उनका वीडियो बनाना और इसको इननिस सो पंचान में पकड़ा गया इसको दस साल गेल दी गई इसी कुंड़ी में बनाने जा रहा हूं आर्थ मिखेल नामें इसको बिल्जियम का था इसको नेट पर साज करें कि व्रेश्चिक लगन की कुंड़ी है के तू दूसरे भाव में है थार्ड आउस खाली है ओर्थ आउस खाली है बात अच्वे भाव में मंगल और सुक्र है यहां पे मरकरी है सन यहां पे है यहां पे सैटन और आहू है यह है थार्ड साइन यह खाली है यहां पे जो प्लीटर है यहां पे चंद्रमा यहां पे जो जैवनी है मिथुन रासी है मिथुन रासी कहां पे है एर्थ हाउस में है और सनी और राहू से एफिक्टर है सनी महाराज है वहां पे और राहू महाराज है अब है फिप्थ हाउस फिप्थ हाउस पे एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नो दस सनी का एस्ट यहां पे भी आ रहा है और वहां पे मार्स मार्स सेटर्न को कौन देख रहा है मार्स सेटर्न को देख रहा है यहां पे मार्स बेटा है यह देख रहा है एक दो तीन चार यह इसको देख रहा है मार्स सेटर्न मार्स को देख रहा है तो यहाँ पर मार्स फी एफिटेड़ है, यहाँ पर फिप्थ हाॉस पर आपका मंगल का और सणी का एफिटाव्ड़ ओनर उनर है, मैंने गाल आ थे ना सब्सक्राव आई उस पे किसका एक, दो, सवनी की तीन रश्टी होती थार्ड रॉस, सेवन्थ हॉस और टेज्थ हॉस. इस सनी की तीन रश्टियां हैं, मंगल की तीन है, चार, साथ आठ बस्पती की तीन दश्टियां हैं पाँच साथ और नौँ तो यहां पे पंचम का जो स्वामी बस्पती वो एफिलिक्चर है और देखो खाथ बार देखो यह उनली में टेंथ हाउस टेंथ हाउस होता है प्रफेशन का जो स्वामी को ने बेपिटर या बाई नेचर बाई प्रफेशन टीचर है यहां पे सुक्र उच्च का है सुक्र खराब नहीं है लेकिन उस पे एफिलिक्चन है जिसका मंगल का सनी का दो ग्रहों का एफिलिक्चन है और यहां पे अच्छा होते हुए भी वो दबाओं में है तो यहां पे इसका जो नेचर था वो पीडोफिली था तो यह पीडोफिली का केस है फिर आमनों अगली कुमली देखते हैं कि इसका विह नाम है इसका नाम लएं रहा हुए इसे आ डूर esp मेरे पास वो कुणलियां है इन का वीई हुआ है मेरे पास जिनोंने आफ प्यान है थे refrigeration हुआ है कि नहीं इस आदमी ने तो और बड़ा काम किया कि इसने एक ग्यारा साल के बैच्चे का रेव किया नड़के का और उसको मार डाला यह गटना है 27 मर्च इसके बाद यह पांच साल के बाद निकला बाहर और पांच साल बाद निकलने के बाद इसने क्या कि दो बच्चों को जो टुंटी एर के थे उनके साथ अगेर यही करता है इसे कुन लिब नाराओ झाल झाल अब आप लोग खुद देखो इसमें इसमें क्या मरकरी एफिलिक्टेड है एक चीज़ देखो मरकरी का जो साइन है साड़ साइन अगें एफिलिक्टेड देखो शनी यहां से एग दो तीन इसको देखी रहा है और खुद शनी ने बुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् बुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् यहां पर एक्साल्टेड है लेकिन यहां पर राव ने इसको पीड़ करना है जो रही सही कसर है उसको मंगल का इस्पेक्ट आ गया है मंगल भी निगेट्व है राव की निगेट्व है तो यहां पर जुपीटर जो की उच्च का है तो यहां पर वो सतोगुणी रजोगुणी तो नहीं गया है लेकिन सतोगुणी भी ने रे गया तो अब उने गया गया रजोगुणी रे गया इस आजमी का जो फादर था वो भी उसने अपनी बेटी का अब्यूस किया था मंदब इसकी बहन तो मंदब यहां से किसी भी कुंड़ी का जो नाइंथ हाउस होता है वो उसके फादर के बारे बताता था और देखो यहां का जो स्वामी है दस्वत्ति वो राहू से और मंग से बेव कर रहा था यहीं उसके अंदर भी इस तरह की आज़ते थी तो यहां पर भी जिस्टीफाइज होता है कि किस तरह से यह आजमी प्यूरी थे एक उंडली हम लोगावन लेते हैं यह एक उंडली है बारान यह पुरा नाम था जार्ज गोर्डन लॉर्ड यह एक उंडली बना रहा हूं जार्ज पुरा नाम थाद इसने एक जन्रेल निकाला उसका नाम अपने पूरी जो भी इसकी डिजार्स थी, इसने क्या क्या किया, इसने अपनी बहन एक थी, अलगत सौटेली बहन, उसके साथ सारा कुछ है, तो यहां पे जो सी कुम्ली में, जो ठर्ड साइन है, उसमें तो मार्स और केतु, यहां पे मून है, पांच, छे, साथ, मुलकरी, बस राहू, सम, सैटन, वीनिस, बहरा रुजे, इस तरह की जितने कुम्ली देख रहे हैं, तो आपको लिगएगा, थार्ड साइटन, वीनिस, थार्ड साइन, थार्ड साइन एफिलिक्टेड है, मरकरी भी एफिलिक्टेड है, वीनिस सैटन के साथ है, वीनिस तेखो यहां पे सैटन से एफिलिक्टेड है, थार्ड साइन मार्स केतु से एफिलिक्टेड है, मरकरी राहू के साथ एफिलिक्टेड है, तो जो मैंने आपको कि थर्ड साइन एफिक्टर हो और यह डाक्टर कृष्णा ने अच्छे से पाया है था कि जो बेनिफिक प्रेलिट है वो कौन कोल से है जुपीटर, वीनस, मरकरी एकार्डिंटू सिच्वेशन, मून एकार्डिंटू सिच्वेशन, इस बेनिफिक और मेलिफिक हैं मार सिच्वेशन, राहू, केटू, साइटन, एक, दो, ती, चाथ, पाल, छे, साथ, आठ, यहां पे मरकरी का बिहेवियर जो है, वो डिपेंट करता है कि किस के साथ, अगर अच्छे के साथ, अच्छे तरह भीएट करेगा, और खराब है, जो खराब करेदा है, चीक है, तो यहां पे सूर्य मैंने लिखा कि सूर्य, न्यूटर, ने ठें मन्दब, वो यहां न्यूटर, उस त पे एक जैसी दश्टी रखता है, ना वो किसी के लिए मैलिफिक है, न ब्रेंटी के, तो चुपीटर जो पीरित हो गया, तो समझ खतम हो गई, सुक्र पीरित हो गया, तो वो जो डिजायर थी, वो एक परवर्टिड डिजायर में गन्वर्ट हो गई, उद्धी जो हमारी, वो बेस्ट हो गई, और उनको कर को हो रहा है, बार्स कर रहा है, रागु कभी कर रहा है, कभी केत्व कर रहा है, कभी सेटन कर रहा है, इसका मदलब है, किसी प्रिनेट को, उसके जो साथ में प्रिनेट है, वो उसकी को खतम करके निगेटिव में कर देगा, और करने से फिर बारत में भी यह गटना आप लोग को या दोगा निठारी में हुआ था निठारी कांड वहां पर ऐसा हुआ था कि उसने कई बच्चों के साथ ऐसा तो यह भारत में भी होता है लिए भारत में हम लोगों को कि इतनी आसानी से हम विदेशियों की कुभी को यहां पर दाले हैं यहां पर जो लोग रेप करने के बाद मार डालते हैं उसके पीछे एक क्लिनिट है वो है मार्स कि मार्स उस चीजियों को बहुत एग्रेशन की लेवेल पर ले जाके मर्डर तक करवा देता है मर्डर तक तो आगर आप फुनली को नेर्सिस करते हैं आप थर्ड साइन जिसको हम लोग मिथुन रासी बोलते हैं जैमी रासी बोलते हैं अगर उसको एफ्लिक्टेट पाते हैं ठीक है और सुक्र को एफ्लिक्टेट पाते हैं प्रस्पती जो आपके विज़्डम जो मॉरल्टीज का तो आपकी आप स्योर हो सकते हैं कि उस परसन में मुझे यह रुब्रिक लेना है वहां पे मेरे पास चार दवाएं है फास्वोरस कास्टिकम प्लेटिना और अप्यकीन मानिये मैंने कई पेशेंट जिनको अंदर परवर्दन था उनको एक अभी पेशेंट था उसको होमो सेक् कि भी उसको फास्वोरस से किष्ट में फास्वोरस जीरो वाई पंग्रा से बहुत ट्रेमेंडेस चैंज आएँ है कि आप वह उसको पहले लड़कवें बहुत पसकते आप बोलड़क्सिंग के त्रफ अचेक्ट होना हुआ तो परवर्जन में आपको फास्वोरस फ्लेटि पेशेंट आके आपसे नहीं बताएगा लेकिन आप अगर इस चीज को पकड़ लेते हैं जान लेते हैं तो आप पेशेंट को सही करके समाज की बहुत बड़ी उदफ करने वह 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 इंसान समाज में बहुत बुरा करने जा रहा है क्योंकि उसका चुपा मोटिव है वह आप एक एस्ट्रोहोंपैथ होने का एक सब्सक्राइब है कि आप तो कि वह आसानी से कोई भी आके आपको यह नहीं बताएगा कि मेरे अंदर यह सेक्सुली परवर्दन चलना है को आसानी से नहीं बताएगा तो इसलिए मैं आप लोगों से यह करूंगा कि आप लोग इतने लोग भी यहां सुन रहे हैं वो इस चीज़ पर ध्यान दें और आप समाज के लिए बहुत ही हैलफुल रहेंगे समाज में क्या चलना है उसको आप बहुत अच्छे से सही कर सक कि आप लहें लोगों की मदद कर सकते हैं और तमाम बच्चों को बचा सकते हैं जो इस तरह के तो कि जो पेशन्ट है जो पीडोफिलिया में जा रहा है वो भी एक इंसान है लेकिन उसकी मानसिकी कब अचानक चेंज हो गई और कि वह इस तरह की चीज़ों पे जाये लगा क कोई इंसान बच्पन से पीडोफिरिया नहीं करेगा, वो कब जाता है, उसके लिए हमको विमसोत्री, डाक्टर कृष्णा ने आपको पढ़ाया भी होगा, विमसोत्री का नालेज होना बहुत दूरी है, विमसोत्री जो होती है, वो आपको बताती है कि किस, वो कॉमनेशन त अब ऐसा कर सकता है, तो हम एजे एस्ट्रो होपैद, अपनी दमाओं के माध्यम से उस परेशन को, उस परसन को इस बिमारी से बढ़ा सकते हैं, आज ये लाश लिक्टर था, जो लोग और 34 परहोपैदी को साथ में सीखना चारते हैं, थोड़ी से मेनत करनी है उनको कि आप अपने केसे में जो केस इंप्रूव हो रहे हैं, जो नहीं इंप्रूव हो रहे हैं, उनमें डेट, टाइम आप बर्थ, बर्थ प्लेज लेना सुरू करें, और आप फिर देखिए क्या रिजल्ट आते हैं, ये आप से मेरी हाँ जोड़के है, आज के आपने मुझे सुना, अव्यल कि झ fulfill प्कैणाते हैं, ये यग्या, ठाउध हैं ठाज प depression, हैं